Everyone, welcome back to my channel. दोस्तों आज मैं बात करने वाला हूँ एक ऐसे केमिकल स्टॉक के बारे में जिसे आप Deepak Nitrite का जुड़वा भाई कह सकते हैं दोस्तों, और बहुत ही अच्छे प्राइस पे अवेलेबल है। साल के लो से दोस्तों लगभग आठ गुना ये स्टॉक दौड़ चुका है और सेम सेगमेंट की कंपनी है जिस सेगमेंट में Deepak Nitrite काम कर रही है, तो स्टॉक को नज़र में आप रख सकते हैं। चुका हूँ मैं वही स्टॉक के ऊपर जिसके बारे में मैंने डिस्कशन किया है कि ये Deepak Nitrite का भाई है और उसी के तरह के बिजनेस में कामकाज भी करता है और रिटर्न भी दोस्तों कुछ मिलता जुलता ही देता चला जा रहा है। हालांकि बहुत बड़ी कंपनी नहीं है दोस्तों, लेकिन हो सकता है आगे आने वाले समय में ये बहुत बड़े जंप और दिखाए, क्योंकि उसी सेगमेंट में है जिस सेगमेंट में Deepak Nitrite का बिजनेस है। तो चलिए आपको बताते हैं इसके बारे में पूरी जानकारी देंगे। बस उससे पहले एक ही दरख्वास्त है कि आप लोग पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करें चैनल, और वीडियो पसंद आए तो लाइक भी करें। तो दोस्तों मार्केट कैपिटल इसका मात्र दो सौ पैंसठ करोड़ का है कंपनी का। इंडस्ट्री का पी दोस्तों अड़तीस से अधिक का है, लेकिन स्टॉक का पी का कोई भी डिफाइन नहीं किया गया है अभी। स्टॉक में जितना भी कामकाज होता है उसकी तिरसठ परसेंट के आसपास डिलीवरी उठा ली जा रही है और फेस वैल्यू स्टॉक की दस रुपये की है। ये जिस सेगमेंट में है, मतलब फिनॉल के बिजनेस में ये काम करती है, और साथ ही साथ फिनॉल के साथ साथ ये दोस्तों एसीटोन के बिजनेस में भी है, वो भी मैं भी आपको दिखाऊंगा। और इसके फर्दर आपको डिटेल में आपको पहले दिखाता हूँ कि स्टॉक का आखिर प्राइस क्या चल रहा है, इसमें जंप कहाँ से और कितना मिला है अब तक, और उसके बाद आगे डिटेल दिखाऊंगा। तो दोस्तों जैसा मैंने आपको बताया है वीडियो की, बहुत ही सस्ता अवेलेबल है ये स्टॉक। आज स्टॉक की ओपनिंग उनतालीस रुपये पचपन पैसे पर हुई थी। ओपनिंग के साथ दोस्तों सर्किट लग गया स्टॉक के अंदर। बावन वीक लो की बात करें तो मात्र पाँच रुपये पिचासी पैसे का स्टॉक जो कि उनतालीस रुपये पचपन पैसे पे जा पहुंचा है विद इन ए वन ईयर। बहुत ही गजब की तेज़ी स्टॉक के अंदर बनी हुई है, तो इस स्टॉक को आप ध्यान में रखिएगा। तो चलिए आगे देखते हैं इससे रिगार्डिंग और डिटेल जो अवेलेबल है उसके बारे में बात करेंगे हम। तो दोस्तों अभी आ चुके हैं स्टॉक के सेगमेंट के ऊपर, कैसा बिजनेस है और क्या बिजनेस आपको बताऊंगा। तो इसके प्रोडक्ट देख लीजिए। तो इसमें दोस्तों इकसठ परसेंट जो बिजनेस है इसका फिनॉल का है और बाईस परसेंट बिजनेस दोस्तों इसका जो है वो एसीटोन का देखने को मिलता है। तो करीब करीब इन दोनों सेगमेंट से तिरासी परसेंट का बिजनेस है जो कि Deepak Nitrite में सेम बिजनेस है और बहुत बड़ा बहुत बड़ा बिजनेस Deepak Nitrite का इसी का ही है, आपको बताना चाहूँगा। और एक और सबसे इम्पॉर्टेंट बात, एक बहुत बड़ी कंपनी जो कि दीपक ग्रुप की है दोस्तों, दीपक फर्टिलाइज़र, इनकी एक सबसे बड़ी कस्टमर है जिससे 25% का रेवेन्यू इनका आता है दोस्तों। तो स्टॉक ये छोटा मोटा दिखने में ज़रूर है, हो सकता है आगे आने वाले समय में अच्छा खासा जंप इसका अंदर देखने को मिले। और एक अंतर इसमें ये है Deepak Nitrite के स्टॉक और इसमें कि Deepak Nitrite का जो बिज़नेस है वो 30 प्लस कंट्रीज़ के अंदर फैला हुआ है। इसका बिजनेस कंप्लीट इंडिया बेस्ड है, आप देख सकते हैं 100% पूरा बिजनेस इंडिया के अंदर है। तो ये चीज़ें आपको दोस्तों कोई नहीं बताएगा, इसीलिए मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर आप किसी भी स्टॉक में पैसा लगा रहे हैं तो उसके बारे में थोड़ा बहुत आपको ज़रूर पता होना चाहिए। ब्लाइंडली पैसा अगर कहीं भी आप लगाएंगे तो फंसने के चांस भी हैं दोस्तों। हो सकता है वो स्टॉक अच्छा नहीं है, नहीं चल रहा है, तो आपको दिक्कत में डाल सकता है। तो आइए इसके और डिटेल देखेंगे। तो दोस्तों अभी आ गए हैं स्टॉक के शेयर होल्डिंग पैटर्न के ऊपर। तो आप देख लीजिए इसमें डी I I की कोई होल्डिंग नहीं है, ना एफ I I की होल्डिंग है, ना ही इसमें म्यूचुअल फंड की होल्डिंग है। मैं आपको बताना चाहता हूँ दोस्तों, ज़्यादातर ये मैंने ऐसा देखा है, but it is not fact, कुछ भी चेंज भी हो सकता है कि अगर 1000 करोड़ से अधिक की कंपनी होती है उसी में ही एफ I I वगैरह इन्वेस्ट करते हैं। तो शेयर होल्डिंग में क्या अदर्स के पास 41% से बड़ी होल्डिंग है और प्रमोटर की होल्डिंग करीब करीब 58% की स्टॉक में देखने को मिलती है। तो दोस्तों अभी हम आ चुके हैं स्टॉक के रिटर्न की प्रोफाइल आपको दिखाना चाहते हैं कि स्टॉक ने अब तक निवेशकों को कैसा रिटर्न दिया उसके बारे में बात करेंगे। तो आज के दिन दोस्तों 4.64% तेज है, एक हफ्ते में 26.85% चला, महीने भर की बात करें तो 64% से बड़ा मूव, तीन महीने में करीब 138% के रिटर्न, छः महीने में 186%, 2021 की शुरुआत ही हुई दोस्तों 105% का मूव दे चुका है ये स्टॉक। और एक साल की बात करें तो करीब 334% के बेहतरीन रिटर्न दिए हैं। और दो साल में 57% का मूव है, तीन साल में 64% का रिटर्न, छः साल की बात करें तो करीब दोस्तों 64% का मूव है और पाँच साल में 193 और 10 साल में मात्र 14%। तो दोस्तों यहाँ का जो रिटर्न की प्रोफाइल में जो चेंजमेंट देखने को मिल रहा है वो लास्ट वन ईयर से देखने को मिल रहा है। तो स्टॉक में बहुत एग्रेसिवली आपको बाई नहीं करना है। आपको यदि स्टॉक में एंट्री लेनी है तो थोड़ा बहुत पैसा आप लगा सकते हैं, वो भी करेक्शन में भी स्टॉक ऑल टाइम हाई पे है दोस्तों। तो अभी स्टॉक का नाम आपको हम बताने वाले हैं। तो स्टॉक का नाम आपके नाम आपके सामने आ गया है। ये HOCL दोस्तों है स्टॉक का नाम, हिंदुस्तान ऑर्गेनिक केमिकल लिमिटेड की बात हो रही है। तो स्टॉक को गिरावट में ऐड कर सकते हैं दोस्तों, और बहुत बड़ा पैसा लगाने की भी ज़रूरत नहीं स्टॉक में। वीडियो पसंद आए लाइक कर दीजिएगा, चैनल पहली बार सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you for watching.